हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गेहूँ के आटे के लादी पाव। ये लादी पाव आप लोग जो मैदा नहीं खाना चाहते तो वो आटे का यूज़ करके यहाँ पर बना सकते हैं। और हाँ, पाँच से छः दिन पहले मैंने जो मैदे के लादी पाव की recipe अपलोड की थी, उसके नीचे कमेंट्स में आपके बहुत सारे सवाल आए। उन सारे सवालों का जवाब आज मैं इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगी कि आपका जो cooker है वो क्यों जल गया, आपके पाव को कलर क्यों नहीं आया, या आपके लादी पाव सॉफ्ट क्यों नहीं बने। इन सारे सवालों के जवाब इस इस वीडियो में देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। तो चलिए वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं, और अगर पसंद आता है तो प्लीज़ इसे like, comment, share and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये वीडियो मैंने सेम उसी लादी पाव की recipe से बनाया है, लेकिन उसमें हमने मैदा यूज़ किया है और हम यहाँ पर आज ये गेहूं का आटा यूज़ करेंगे एक कप, क्योंकि हम लोग सेम वीडियो या सेम recipe यूट्यूब पर दो बार अपलोड नहीं कर सकते, तो इसीलिए मैंने आज ये गेहूं का आटे का लादी पाव बनाया है। तो यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा, आधा कप दही, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून बेकिंग सोडा, दो चम्मच मिल्क पाउडर और एक चम्मच पीसी हुई चीनी या पाउडर शुगर मैंने यहाँ पर ले ली है। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है यहाँ पर एक बाउल और इसके ऊपर रख देते हैं ये छलनी या स्ट्रेनर और इसमें ये डाल देते हैं गेहूं का आटा। तो एक कप गेहूं का आटा मैंने यहाँ पर ले लिया है। अब इसमें डाल देते हैं एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और आधा टीस्पून हम लोग यहाँ पर लेंगे बेकिंग सोडा। ये दोनों चीज़ें यहाँ पर इस लादी पाव को बनाने में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस तरह से इसे छान लेंगे। बहुत सारे लोगों ने ये भी सवाल किया है कि बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे। इसमें डालना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम लोग यहाँ पर यीस्ट का यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसलिए ये सारी चीज़ें फर्मेंटेशन के लिए या पाव हमारा फूलने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब इसमें डाल देते हैं दो चम्मच मिल्क पाउडर, और ये भी नहीं है तो भी हमारे पाव बहुत ही अच्छे बन जाते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चम्मच मैंने यहाँ पर पिसी हुई चीनी और आधा चम्मच नमक डाल दिया है। अब इसके बाद मैं यहाँ पर डाल देती हूँ तीन चम्मच तेल, रिफाइंड ऑयल जो हम घर में खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तीन चम्मच मैंने डाल दिया है और इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देख लीजिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब जो हमने यहाँ पर आधा कप दही लिया है उसे इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डाल देना है, एक बार में ही नहीं डालेंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। और बहुत लोगों ने कहा है कि अगर दही नहीं है तो क्या करें, आप चाहे तो जो छाछ होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन छाछ से मैंने कभी ये recipe बनाई नहीं है, इसलिए मैं श्योरली आपको ये बता नहीं सकती। तो आधा कप हमने यहाँ पर दही मिक्स कर दिया है इसमें और देख सकते हैं एकदम चिपचिपा सा आटा हमारे यहाँ पर तैयार हुआ है। और आपका आटा थोड़ा सा ड्राई रहता है तो आप यहाँ पर एक से दो छोटी चम्मच दूध का इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर थोड़ा सा हाथ में तेल लगाकर मैं इसे अच्छी तरह से मसल लूँगी। तो देख लीजिए आटा तैयार है। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर बहुत ही सॉफ्ट आटा हमारा तैयार हुआ है। थोड़ा सा तेल लगाकर हम लोग इस आटे को इस तरह से मसल लेंगे या पटक लेंगे, क्योंकि इस तरह से हमारा जो पाव है वो अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। तो इस तरह से इसे मैंने कर लिया है। अब और थोड़ा सा तेल का हाथ इसमें ऊपर लगाकर मैं इसके ऊपर एक प्लास्टिक की शीट रख दूंगी और ऊपर से इसके हम लोग ढक्कन लगा देंगे।
और ये चीज़ हम लोग यहाँ पर इसलिए कर रहे हैं कि हमारा आटा थोड़ा सा सेट हो जाए और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और इस तरह से हम लोग इसे 10 से 15 मिनट तक रखेंगे और साइड में थोड़ा सा ये जो टॉवल है इसे भी लपेट लेंगे और 15 मिनट तक इसे इसी तरह से रखेंगे। तो जब तक हमारा आटा सेट हो जाता है तब तक हम यहाँ पर बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग ये पाव इडली cooker में बनाएंगे क्योंकि सेम उसी तरह से हम लोग ये पाव बनाएंगे। तो वो भी रेसिपी मैंने इडली cooker में ही बनाई थी। तो इसे थोड़ा सा तेल से ग्रीसिंग कर लेंगे क्योंकि हमारे पाव नीचे चिपके ना, तो इसलिए तेल की ग्रीसिंग मैंने कर ली है। और हाँ, यहाँ पर मैंने ले लिया है एक छोटा सा बाउल या कटोरी, इसमें डाल देते हैं दो छोटी चम्मच दूध, ज़्यादा नहीं डालना है आपको। और ये काम हम लोग यहाँ पर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप लोगों का ये भी क्वेश्चन था कि आपके जो पाव बने हैं उसका कलर इतना ब्राउन या डार्क ब्राउन कलर कैसे आया, क्योंकि हमने जो घर पर पाव बनाए हैं उसे तो ऐसा कलर नहीं आया। तो इसलिए गाइस मैंने क्या किया था, डार्क ब्राउन कलर आने के लिए दूध में एक छोटी चम्मच मैंने चीनी मिलाई थी और इसे जो मिल्क वॉश कहते हैं इसे मैंने थोड़ा सा पाव के ऊपर लगा दिया था। तो इससे ही हमारे पाव डार्क ब्राउन या ब्राउन कलर के बनते हैं। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। तो चलिए हमारा जो पाव का आटा है उसे देख लेते हैं। तो देख लीजिए एकदम सॉफ्ट आटा हमारा तैयार हुआ है। तो एक बार इसे और दो मिनट तक इस तरह से थोड़ा सा तेल लगाकर हम लोग मसल लेंगे। तो बस देख लीजिए इस तरह से आपको करना है। तो चलिए पाव बनाने के लिए हमारा आटा बिल्कुल अब रेडी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं तेल लगा लेती हूँ और इस मेजरमेंट से या एक कप गेहूं के आटे से या मैदे से भी आप अगर बना रहे हैं तो चार पाव इस मेजरमेंट से बनते हैं। तो बस इस तरह से इसकी सेम हम लोग पोर्शन या क्वांटिटी कट कर लेंगे और इसके चार पाव हम लोग इस तरह से बना लेंगे। तो जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि इस तरह से आपको अंदर से टक इन करना है, तभी हमारे पाव बहुत ही अच्छे अंदर से सॉफ्ट बनते हैं। और ऊपर का सरफेस आपको एकदम सॉफ्ट रखना है, बिल्कुल भी ऊपर क्रैक्स वगैरह नहीं होने चाहिए पाव के ऊपर। तो इसी तरह से हम लोग यहाँ पर ये चारों पाव बनाकर इस इडली स्टैंड में रख देते हैं। और ये पाव आप जब बनाते हैं तभी आपको जो इडली cooker है 10 मिनट पहले प्री हीट होने के लिए गैस के ऊपर रखना है और एकदम लो फ्लेम पर आपको रखना है। आपका इडली cooker या कोई भी बर्तन आप ले लेंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं जलेगा, क्योंकि आज मैं फुल प्रूफ के साथ आपको वो दिखाने जा रही हूँ। तो वीडियो को आगे भी देखना प्लीज़ मत भूलिए। तो यहाँ पर ये चारों पाव बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब इसकी नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो पाव तो यहाँ पर बनकर रेडी है। तो चलिए अब इसके ऊपर लगा देते हैं या ब्रश कर लेते हैं थोड़ा सा दूध और चीनी हमने जो पहले से ही मिलाकर रख दी थी, क्योंकि इसी की वजह से आपके जो पाव है वो एकदम डार्क ब्राउन या ब्राउन बनते हैं। तो आप में से कितने लोगों ने ये प्रोसेस की या नहीं की मुझे नहीं पता, और ये किया भी तो भी आपके पाव को डार्क ब्राउन कलर क्यों नहीं आया ये मैं नहीं बता सकती गाइस, क्योंकि वो सारी प्रोसेस आपने फॉलो की है। तो यहाँ पर मैंने इडली cooker को 10 मिनट पहले ही लो फ्लेम पर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। तो अभी ये गर्म है, देख ही सकते हैं यहाँ पर मैंने ना कि नीचे रेत डाली है, ना ही इसमें नमक वगैरह डाला है, बिल्कुल भी कुछ भी नहीं डाला है मैंने, यहाँ पर प्लेट भी नहीं डाली है। तो यहाँ पर ये प्रीहीट होकर तैयार है।
अभी आप देखेंगे पाव बनाने के बाद ये बिल्कुल भी नहीं जलता। तो यहाँ पर मैंने दो नंबर का जो स्टैंड है उसे यहाँ पर रख दिया है इडली cooker में और इसे हम लोग ढक्कन लगाकर 25 से 30 मिनट तक लो फ्लेम पर आपको इसे बेक करना है। आपने लो फ्लेम पर बेक किया या मीडियम फ्लेम पर ये मुझे नहीं पता है, लेकिन आप इस वीडियो में ज़रूर देखेंगे 25 से 30 मिनट के बाद हमारे पाव भी बेक होंगे और हमारा इडली cooker भी नहीं जलेगा। तो दिखा सकती हूँ मैं यहाँ पर इतनी लो फ्लेम पर मैंने ये गैस का फ्लेम रख दिया है, एकदम लो फ्लेम पर देख ही सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर मैंने गैस का जो छोटा वाला बर्नर होता है उसके ऊपर ये इडली cooker रख दिया है और लो फ्लेम पर हम इसे 25 से 30 मिनट तक बेक करेंगे। तो यहाँ पर 25 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। इससे पहले आपको इडली cooker का ढक्कन नहीं खोलना है। 25 मिनट के बाद एक बार चेक कर लेते हैं पाव कैसे बने हैं। तो देख सकते हैं एकदम डार्क ब्राउन कलर आया है, लेकिन मैं इससे भी थोड़ा सा ज़्यादा कलर मुझे अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैं और थोड़ा सा पाँच मिनट के लिए इसे बेक कर लूँगी। तो पाव हमारे एकदम अच्छी तरह से फूल भी चुके हैं। ये गेहूँ के आटे के पाव हमने बनाए हैं, तो देख ही सकते हैं यहाँ पर एकदम इवन कलर इसका आया है, ना कि कोई ज़्यादा या ना कोई कम हुआ है। पाँच मिनट तक के लिए और इसे बेक कर लेंगे ताकि थोड़ा सा और ब्राउन हो जाए। और पाँच मिनट बेक करने के बाद पूरे तीस मिनट यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। तो चलिए इसे एक बार खोल लेते हैं। तो परफेक्ट कलर इसका आया है, आप लोग देख ही सकते हैं। और सेम इसी प्रोसेस से मैंने वो मैदे के पाव भी बनाए थे। अगर आप चाहे तो वो वीडियो भी एक बार जाकर चेक कर सकते हैं। ये कलर इतना ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर कैसे आया है गाइस, क्योंकि हमने इसे दूध और जो चीनी है उसका मिक्सचर लगाया था, इसीलिए इतना डार्क ब्राउन कलर आता है। आपने कितनी क्वांटिटी में वो लगाया या चीनी कितनी डाली है वो मुझे नहीं पता है। आप एक बार वो सारी चीज़ें याद करके देखिए कि आपने ये पाव कैसे और किस प्रोसेस से बनाए थे। तो यहाँ पर सारे पाव अच्छी तरह से बेक हुए हैं, हमने टूथपिक डालकर देख लिया है। चलिए अब ये पाव अच्छी तरह से बेक हो चुके हैं तो इसे बाहर निकाल लेते हैं। ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है, इसे बहुत ही सावधानी से निकालना पड़ेगा। तो देख सकते हैं पाव को मैं बाहर निकाल लेती हूँ और हमारा cooker भी आप लोग नीचे से देख सकते हैं क्या ये जला है गाइस। आप लोग ध्यान से देखिए, आप बिल्कुल भी नहीं जलेगा। आप चाहे कोई भी बर्तन यूज़ करें नहीं जलेगा, क्योंकि हमने इसे लो फ्लेम पर पकाया है। चाहे 30 मिनट नहीं, आप इसे एक घंटे तक भी इसी तरह से लो फ्लेम पर रखेंगे तो कोई भी बर्तन आपका नहीं जलेगा। बेकिंग में ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती है कि आपका फ्लेम कितना रहता है। तो पाव अभी गर्म है तो चलिए अभी इसके ऊपर लगा देते हैं थोड़ा सा बटर। अगर बटर नहीं है तो आप यहाँ पर घी या तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बटर वगैरह लगाने से ये थोड़े से और शाइनी या बेकरी जैसे लगते हैं। तो अब ये पाव और ज़्यादा सॉफ्ट होने के लिए या थोड़े से ठंडे होने के लिए हम लोग इसके ऊपर लगा देते हैं या रख देते हैं एक गीला टावल या किचन टावल भी आप इसके ऊपर रख सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग इसे गीले टावल से थोड़ी देर के लिए ढक कर रख देंगे ताकि ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। तो करीबन यहाँ पर 25 से 30 मिनट हो चुके हैं। हम लोग पाव को एक बार चेक कर लेते हैं। अभी भी ये पूरी तरह से ठंडे नहीं हुए हैं, थोड़े से गर्म हैं, तभी भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने जा रही हूँ।
तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पाव पूरी तरह से नीचे भी बिल्कुल भी नहीं जले हैं। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि हमारे पाव नीचे से जल गए हैं, ऊपर से इतना प्यारा कलर नहीं आया है। देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट पाव हमारे बनकर यहाँ पर रेडी है। तो चलिए अब इसे मैं तोड़कर दिखाती हूँ। पिछली वीडियो में मैंने इसे तोड़कर दिखाया था, लेकिन उसका क्लिप आपके सामने नहीं आया था। तो यहाँ पर ये जो पाव है इसे मैं आप ही के सामने तोड़कर भी दिखाऊंगी, अंदर से कितने सॉफ्ट है उसी का भी जवाब आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पिछले वीडियो में क्या किया था, मुझे लगा थोड़ा सा मार्केट के जैसा लुक देने के लिए इसके मैंने साइड्स कट कर दिए थे गाइस। तो आपको लगा कि मैंने स्क्वायर शेप का मार्केट में जाकर पाव मैं बाहर से लेके आई हूँ और आपको वो दिखाया है। देख सकते हैं ये पाव अंदर से कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है और अंदर इसका ब्राउन कलर इसलिए आया है क्योंकि हमने इसे गेहूँ के आटे से बनाया है। दूसरा पाव तोड़कर दिखाती हूँ हाथ से, देख लीजिए। और अगर आ, मैं मार्केट का पाव भी आपके सामने लेकर आती हूँ तो क्या मैं चार पाव गोल शेप के नहीं लेकर आ सकती थी गाइस? मैं चारों पाव गोल शेप के भी पाव मार्केट में मिल जाते हैं, स्क्वायर शेप के ही नहीं मिलते अगर आपको पता है तो। तो मैंने लास्ट वीडियो में इस तरह से चाकू की हेल्प से उसे सिर्फ मार्केट वाला लुक देने के लिए उसे कट कर लिया था और वो क्लिप मैंने सिर्फ एडिट करते टाइम नहीं डाली थी। और बहुत सारे लोगों ने यह भी कहा है कि इसका कलर चेंज है, आपने जो दिखाया है उसका कलर लाइट है और नीचे जो पाव रखे थे उसका कलर डार्क है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अभी मैंने इस पाव को काट लिया है। अगर मैं इसे मोबाइल से शूट कर रही हूँ तो इसकी वजह से क्या होता है, ये जो फ्लैश लाइट है ऊपर से, उसकी वजह से हाथ में जो मेरे पाव है उसका कलर अभी भी आपको थोड़ा सा लाइट लग रहा होगा। आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा और नीचे के जो पाव है वो डार्क नज़र आते होंगे, तो इसलिए ये कलर का भी डिफरेंस आया है। यहाँ पर मैं लॉकडाउन के पीरियड में इतना खतरा है बाहर, मैं दो रुपये का एक पाव लेने के लिए मार्केट जाऊंगी और आपको वो फेक पाव दिखाऊंगी, ऐसा आपको लगता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देख ही सकते हैं और एक बार देख सकते हो, हाथ में जो पाव पकड़ा है मैंने उसे लाइट कलर है और नीचे जो पाव है वो डार्क कलर के दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर फ्लैश का जो लाइट रिफ्लेक्शन होता है उसकी वजह से ये कलर डिफरेंस आपको दिखाई देता है। और हाँ, इस रेसिपी को ट्राई करते समय बहुत सारे लोगों ने कहा है हमारा सामान वेस्ट हो गया, cooker जल गया, लेकिन आपने वो कैसे प्रोसेस से बनाया है ये मुझे नहीं पता। और मैं क्यों चाहूँगी कि आपके घर का सामान वेस्ट हो जाए और आ, मैं आपको गलत रेसिपी बताऊं या फेक कुछ बना के आपको दिखाऊं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं गाइस, क्योंकि मेरी ये हॉबी है और मुझे खाने का इम्पोर्टेंस या अहमियत भी पता है, क्योंकि मैं खाने के बारे में ही वीडियोस बनाती हूँ। क्यों मैं आपके घर का सामान और बर्तन वेस्ट करना चाहूँगी। तो बस यहाँ पर मुझसे जितना हो सके उतने सारे सवालों के जवाब मैंने यहाँ पर देने की कोशिश की है। तो यहाँ पर इस वीडियो के ऊपर आपके भी क्या कमेंट्स हैं नीचे प्लीज़ लिखना मत भूलिए। Thanks for watching guys, take care.